दोस्तों इस वीडियो को गौर से देखिएगा। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं 67वें BPSC एग्जाम नोटिफिकेशन के बारे में, जिसका इंतजार दोस्तों बिहार के स्टूडेंट्स बड़ी बेसब्री से कर रहे हैं, बट अभी तक इसका कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। उम्मीद था कि 20 सितंबर तक आ जानी थी इसकी नोटिफिकेशन, लेकिन दोस्तों आज 23 सितंबर हो गई है, अभी तक कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। तो दोस्तों इस वीडियो में ही मैं आपको बताने वाला हूं आखिर देरी क्यों हो रही है, किस वजह से अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आई है, और दोस्तों जब भी नोटिफिकेशन ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी तो टोटल कितनी सीटें होंगी और कितने विभाग में कि, किस विभाग में कितने सीटें होंगी, वो सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं एक ऑथेंटिक सोर्स के थ्रू। जो सोर्स है दोस्तों, जो मैं आपको बताने वाला हूं एक ऑथेंटिक सोर्स है, उसके जरिए मैं आपको बताऊंगा कि टोटल सीटें कितनी होगी और कितने विभाग में कितने सीटें होंगी। तो इसलिए दोस्तों वीडियो को गौर से देखिएगा, बिना स्किप किए हुए पूरा का पूरा देखिएगा दोस्तों। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो आपको अच्छे लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। तो दोस्तों अभी ऐसा था कि पहले जो स्टार्टिंग में बताई जा रही थी कि 503 यानी 503 टोटल सीटें होंगी, लेकिन ये एक्चुअल में जो डिले हो रही है नोटिफिकेशन नहीं आने का, तो मेनली रीज़न ये है दोस्तों जो पता चल रही है कि कुछ सीटें जो 503 सीटें रखी गई है इनिशियली, इसमें कुछ और सीटें ऐड की जाएगी, जोड़ी जाएगी, जिसके वजह से वो सभी विभाग से पता किया जा रहा है कि कितने सीटें और आ सकती है, ऐड किया जा सकता है। जो एक मुख्य रीज़न समझ मुख्य रीज़न समझ में आ रहा है डिले होने का। तो चलिए अभी बात करते हैं कि देखेंगे कि ये एक आर्टिकल आई थी प्रभात खबर के थ्रू 21 सितंबर को। देखेंगे 21 सितंबर को एक आर्टिकल आई थी सुबह में सात बज के एक मिनट पे ये आर्टिकल आई थी कि टोटल सीटें जो ही है, अब जो विज्ञापन आने वाले हैं दो दिनों में, वो उसमें टोटल सीटें हो जाएंगी 603। इनिशियल में 503 थे, जिसमें 103 और रिक्तियां ऐड की जाएगी, यानी 103 सीटें और ऐड करके 606 हो जाएंगे दोस्तों। ऐसी प्रभात खबर के द्वारा ये आर्टिकल आया। लेकिन इसके बाद एक और अपडेट आया जो हिंदुस्तान की तरफ से आया, ये भी एक ऑथेंटिक सोर्स है दोस्तों। इसमें ये आया है कि टोटल जो पहले 503 सीटें थी उसमें ऐड ऑन होने के बाद दोस्तों देखेंगे टोटल 555 सीटें की बहाली की जाएगी, यानी टोटल अगर आप देखेंगे तो 52 सीटें जो है बढ़ाई गई है, 52 सीटें ही मात्र बढ़ाई गई है। ये लेटेस्ट अपडेट है, आप तारीख यहाँ देख लेंगे, ये 22 सितंबर को आठ बज के पंद्रह मिनट मॉर्निंग में ही ये पब्लिश किया गया था ये आर्टिकल। तो और यहाँ तक ये भी बोली जा रही है दोस्तों कि ये यानी 22 सितंबर को आई है सुबह में आठ बज के पंद्रह मिनट में, और विद इन वन वीक में इसकी नोटिफिकेशन यानी भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी, ये भी बोला जा रहा है दोस्तों। और ये पाँच सौ पचपन जो सीटें होंगी इसमें से जो सबसे ज़्यादा सीटें होंगी 133 सीटें ये ग्रामीण विकास विभाग में होंगी। और बोला जा रहा है कि इसमें टोटल 16 विभागों की रिक्तियां आ गई है। अभी तक जो है 16 विभागों से रिक्तियां आ गई है, जितने भी जिस विभाग में रिक्तियां थी 16 विभागों से आ गई है। और जो डिले होने का जो रीज़न यही था कि और भी कुछ विभागों में अगर रिक्तियां हैं तो उसे ऐड ऑन करके साथ में ही एक बार नोटिफिकेशन जारी किया जाए। तो अभी जो सोर्स से पता चल रही है कि 16 विभागों की रिक्तियां आ चुकी है, जिसमें से सबसे ज़्यादा सीटें 133 सीटें ग्रामीण विकास विभाग में है। उसके बाद देखेंगे दोस्तों नगर विकास विभाग विभाग में 110 है और प्रशासनिक सेवा में 88 पद है। फिर उसके बाद देखेंगे योजना विकास में बावन पद, अनुसूचित जाति और जनजाति कल्याण पदाधिकारी में बावन पद है। तो इस तरीके से जैसा कि पता चल रहा है दोस्तों कि एक सप्ताह के अंदर विज्ञापन यानी एडवर्टीजमेंट आ जाएगी, इसकी नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगी आपके सामने और इसकी प्रक्रिया जो भर्ती प्रक्रिया है वो भी शुरू कर दिया जाएगा। देखेंगे आयोग के संयुक्त सचिव सह परीक्षक नियंत्रक अमेंद्र कुमार ने यह बताया है कि एक सप्ताह के अंदर विज्ञापन को निकाल दिया जाएगा और जिसमें टोटल 555 सीटें होगी। और ये प्रक्रिया जो है यानी भर्ती प्रक्रिया है जो कम से कम एक महीना चलने वाली है, यानी आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए एक महीने तक का मौका दिया जाएगा। चलिए दोस्तों आप नीचे देखते हैं कि किस विभाग में कितने सीटें हैं। तो आप यहाँ पर आप देख सकते हैं, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी लेकर आप अपने साथ रख सकते हैं। उसके बाद जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी तो फिर आपको ऑथेंटिसिटी भी हो जाएगी इसकी। अभी आप क्या करेंगे दोस्तों, फिलहाल के लिए इतना जान ले कि सीटें जो ये है सबसे ज़्यादा ग्रामीण विकास विभाग से यानी ग्रामीण विकास पदाधिकारी के लिए 133 सीटें आई है। अगर वो स्टार्टिंग से देखेंगे समाज कल्याण विभाग में सहायक निदेशक के लिए जो बाल संरक्षण से है वो चार सीटें हैं। समाज कल्याण सहायक निदेशक के लिए जो सामाजिक सुरक्षा के लिए है वो बारह होंगे। शिक्षा विभाग शिक्षा सेवा के लिए बारह बारह हो गए हैं। योजना एवं विकास विभाग में सहायक निदेशक या योजना अधिकारी के लिए 52 सीटें होंगी। श्रम संसाधन विभाग में अगर देखेंगे तो नियोजन अधिकारी के लिए दो सीटें हैं। ग्रामीण विकास विभाग में ग्रामीण विकास पदाधिकारी के लिए 133 सीटें हैं, जो सबसे ज़्यादा सीटें आपको ग्रामीण विकास विभाग से देखने को मिल रही है। नगर विकास एवं आवास में नगर पदाधिकारी के लिए 110 सीटें हैं। सहकारिता विभाग में जिला आकांक्षण पदाधिकारी पाँच है। बिहार निर्वाचन निर्वाचन सेवा में देखेंगे तो निर्वाचन पदाधिकारी चार रहेंगे, चार सीटें हैं इसके लिए। पंचायती राज विभाग में अधिकारी पद के लिए 18 सीटें हैं दोस्तों। श्रम संसाधन विभाग में अधीक्षक के लिए दो सीटें हैं और खाद्य संरक्षण विभाग में आपूर्ति निरीक्षक के लिए चार सीटें और बिहार प्रशासनिक सेवा के लिए अट्ठासी सीटें हैं दोस्तों। और चौदह प्रखंड अनुसूचित जाति जनजाति के लिए जनजाति कल्याण पदाधिकारी के लिए बावन सीटें, राजस्व एवं भू सुधार विभाग में राजस्व अधिकारी के लिए देखेंगे तो छत्तीस सीटें हैं दोस्तों। वित्त बिहार वित्त सेवा राज्य कर सहायक आयुक्त के लिए आप देखेंगे तो इक्कीस सीटें हैं। तो इस तरीके से टोटल जो है पाँच सौ पचपन सीटों के लिए वैकेंसी आएगी, जिसमें इस प्रकार से सभी विभागों में अलग-अलग वैकेंसियां हैं दोस्तों। तो इसे आप एक बार अपडेट कर लें खुद के लिए और प्रिपरेशन में अभी से जुट जाए। और जुटना क्या है, ऑलरेडी आप कर ही रहे होंगे, अब से रिवीजन करना स्टार्ट कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।